आनंद आनंद वर्धन जी, ये जो ये जो पूरा सवाल खड़ा हुआ है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये अडानी के मसले को जितना दूर करने की कोशिश BJP और सरकार कर रही है वो उतना ही दरअसल उनके करीब आता हुआ जा रहा है, क्योंकि संसद के अंदर अगर आपने देखा होगा तो जो संसद शुरू होने के पहले जो मीटिंग्स हो रही है उसमें लगभग तृणमूल कांग्रेस को छोड़कर सारा विपक्ष वहां पे एकजुट दिखाई पड़ता है, एक आवाज में वो बातचीत कर रहा है, एक आवाज में मुद्दे खड़े कर रहा है और एक आवाज में बाहर निकल रहे हैं। आज भी जिस तरीके से विजय चौक पर सब लोग इकट्ठा हुए, चाहे वो आरजेडी के लोग, यहां तक आम आदमी पार्टी जो कांग्रेस के साथ खड़ी नहीं होती है, वो आम आदमी पार्टी भी उनके नेता संजय सिंह जिस तरीके से मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ खड़े हुए दिखाई पड़ रहे थे, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये BJP खुद अपने ही बनाए हुए चक्र में फंसती हुई दिखाई पड़ रही है आपको?
आ, मैं आशुतोष जी, दो चीजें हैं। एक तो यह है कि ऐसी स्थितियां पैदा हो रही हैं और एक चीज यह है कि जानबूझ के हो रहा है। दोनों चीजें। पहली चीज जो मैं इसलिए कह रहा हूं कि जब जब BJP ये कहती है कि वो माफी मांगे, ठीक बात है, अगर उनको लगता है कि देशद्रोह की कोई इस तरह की बात या राष्ट्र के बाहर बाहर जाके राहुल गांधी ने की है, तो मांग होनी चाहिए थी कि इसकी संसद में चर्चा हो और संसद में चर्चा हो कि संसद ये डिसाइड करे कि उन्होंने इसमें कोई ऐसा गलत काम किया है और उसकी सजा अगर फांसी है, उसकी सजा कोड़े लगाना है, उसकी सजा जो भी है वो संसद निर्धारित कर दे, वो राहुल गांधी को सजा दे दी जाए। अब BJP और सरकार ये कैसे डिसाइड कर सकती है कि अगर किसी ने कुछ बाहर बोला वो देश के हित में है या देश के विरो, के विरोध में है? क्योंकि उसी का काउंटर जब मोदी जी की बात आ रही है और जो उन्होंने साउथ कोरिया में जाके जितने जिस ढंग से भारत की बात की थी उस पर वो साइलेंट है। हो क्या रहा है कि अगर ये ये मामला चिपक जाता है उनके साथ, लेकिन क्योंकि मोदी जी की बात पे साइलेंट है, उस पर आप आप सेलेक्टिवली ये नहीं कह सकते कि इन्होंने कहा इन्होंने नहीं कहा। मैं इसको इसलिए और जोड़ दे रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है। आ, मैं जिनके साथ काम किया हूं, जार्ज फ़र्नांडिस के साथ, जब वो इमरजेंसी लगी थी तो उन्होंने अपील ही नहीं की थी, उन्होंने चिट्ठी लिखी थी, मेरे पास है, in December 1976 George wrote to Mario Soares, जो पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर थे, dissuading him from inviting Mrs Gandhi को इनवाइट मत करिए, राइटिंग में लिखा था कि इस प्राइम मिनिस्टर को आप को इनवाइट मत करिए। फिर जॉर्ज साहब के जब वो इमरजेंसी में बंद हुए तो उस समय Socialist International issued a statement signed by German Willy Brandt, Swedish Olof Palme and Australian Bruno Kreisky, और उन्होंने कहा था कि appealing to Indira Gandhi to be fair in the interest of Indian reputation in the democratic world. मैं कह रहा हूं कि उस समय भी यह हुआ, लेकिन मेरे हिसाब से मेरे मेरी नॉलेज में आज तक नहीं है कि इंदिरा गांधी ने कभी ये कहा हो कि ये बाहर जाके ये क्यों बात कर रहे हैं। उस समय सुब्रमण्यम स्वामी, राम जेठमलानी, ये लगातार बाहर रह के इन्होंने हिंदुस्तान की इमरजेंसी के अगेंस्ट बात कही थी। अब ये तो बात एक है। दूसरा, ये जो आप बात कह रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि पिछले तीन चार बार से जो मुद्दे BJP को लगता है कि ये उठा के जो भी उसके
मनो
जो भी उसके थिंक टैंक हैं, जो भी उसके थिंक टैंक हैं, उनको ये कहीं लगता है वो चीजें उल्टी हो रही हैं।
बोल हम्म।
भारत जोड़ो यात्रा में जब शुरू हुआ कि वो टी शर्ट पहन रहे हैं, वो विवेकानंद को उन्होंने प्रणाम नहीं किया, तब से वो भारत जोड़ो यात्रा की ज्यादा पब्लिसिटी हो गई। अदरवाइज मुझे लगता है कि उतनी पब्लिसिटी नहीं होती। बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री अगर ये उस पर बैन नहीं लगाते तो लोग इतना नहीं देखते, लेकिन बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री सबने इसलिए देखी क्योंकि बैन लगाया। उसी तरह से यूके की विजिट में जब कैम्ब्रिज के बाद पे आपने ये हल्ला मचाना शुरू किया तो लोगों ने वो चारों ठीक से सुना, और जब वो चारों सुन रहे हैं तो मूल मुद्दा मुझे ऐसा लगता है BJP से ज्यादा राहुल गांधी जब विचारधारा की बात करके आरएसएस पे अटैक कर रहे हैं तो दिक्कत वहां से शुरू हो रही है।
जी।
आरएसएस का वो अधिवेशन भी चल रहा है तो दिक्कत वहां से, और ये बिल्कुल क्लियर हो रहा है कि ये जिसको कहते हैं ना थोड़ा विचारधारा की लड़ाई में ये छोटे मोटे मुद्दे काम नहीं आएंगे। अडानी जी की बात जैसा इन्होंने विजय जी ने बताया, आज एक बड़ा, आज नहीं, ये राहुल गांधी को कहां से मिलता है, कैसे मिलता है, भविष्यवक्ता है नहीं है, लेकिन उन्होंने आज फिर ट्वीट ट्वीट करके एलेरा वाले जो मामला है कि रक्षा सौदे में आप ऐसे व्यक्ति को जो अंडर लेंस है उसको आपने कैसे इस तरह के सौदे दिए हैं, वो प्रश्न पूछ रहे हैं और वो प्रश्न अनकंफर्टेबल है। मुझे ऐसा लगता है कि अडानी का मामला इतनी जल्दी हल होने वाला नहीं, क्योंकि अडानी जी की जो देनदारी है वो देनदारी का करीब 10-15% हिंदुस्तान से है, बाकी देनदारी उनकी विदेश की है। और विदेश में आप फोन करके नहीं कह पाएंगे कि अब जैसे जीवीके को दिया कि जीवीके तुम चलो इनको इनको एयरपोर्ट दे दो, एनडीटीवी के वाले के लिए अंबानी जी से कहा कि इनको दे दो, वहां पे अभी मुश्किलें परेशानी रहेगी। और BJP के लिए बेहतर होगा कि जितनी जल्दी अपने को अगर ये डिसएसोसिएट कर सकती है अडानी जी से तो कर ले। जो अब थोड़ा मुश्किल लग रहा है कि वो अडानी जी के साथ उन्होंने अपना भाग्य भी बांट लिया।
बट एक सवाल यहाँ पे आनंद वर्धन जी, फिर मैं उसके बाद यूसुफ अंसारी के पास जाऊंगा। uh, सवाल इसी बात को लेकर यह है कि सुप्रीम कोर्ट अगर इस मामले की जांच पड़ताल कर रहा है, एसआईटी बना, एक कमेटी बना के कर रहा है, तो फिर जो विपक्ष के लोग हैं वो अडानी के मसले में क्यों इतनी गंभीरता के साथ उठा रहे हैं और क्यों उसको राजनीतिक मुद्दा बनाने की कोशिश करते हैं? क्या उनको सुप्रीम कोर्ट की कमेटी पर भरोसा नहीं है?
बिल्कुल क्लियर है, सुप्रीम कोर्ट कोई जांच नहीं कर रहा है, ये एक एक नैरेटिव जबरदस्ती का है। सुप्रीम कोर्ट ने एक जो जांच कमेटी बनाई है वो सेबी कैसे इस पे काम की है, सेबी ने जो रेग, मार्केट रेगुलेटर्स हैं उनका काम ठीक हुआ है कि नहीं हुआ है, कमेटी इसकी बनी है। कमेटी हिंडनबर्ग ने जो कहा है कि इन्होंने मैनिपुलेशन किया है, इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है, उसकी कोई कमेटी नहीं बनी है, उसकी कोई कमेटी नहीं बनी है। कमेटी बनी है और जो सेबी जिससे कहा, जो जुलाई 2020 में महुआ मोइत्रा का वो है 2021 का, महुआ मोइत्रा का इसके कई बार लेटर है जो वो बार बार कह रही हैं सेबी के ऊपर अभी तक वो जांच पूरी नहीं की है, एक नहीं तमाम जांचें हैं, डीआरआई डीआरआई ने जांच पूरी नहीं की है, तमाम जांचें हैं। और आप उसी जांच एजेंसी से सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि जरा भैया तुम बताओ कि तुम्हारे as a market regulator आपने क्या किया, एक, और जो उसके सदस्य भी हैं ओपी भट्ट साहब उसके सदस्य हैं, जो एसबीआई का खुद इसमें वो है कि भाई एसबीआई ने कैसे किया, वो ओपी भट्ट साहब इसके हैं। जो भी आप सदस्य लोगों को उसमें देखिए, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ, उसका जो स्कोप ऑफ वर्क है उसमें उसमें कहीं उन जांच के ऊपर नहीं है, वो केवल यह है कि SEBI as a market regulator whether they have worked or not, जांच की कहीं कोई बात नहीं है। तो वो एक नैरेटिव जबरदस्ती का है।
बिल्कुल।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।